जै गुरुजी, शुकराना गुरुजी, सारी संगत को जै गुरुजी गुरुजी हमेशा कहते हैं कि इन पांच चीजों से हमेशा दूर रहा करो अगर तुम इन पांच चीजों से दूर रहोगे तो मैं हमेशा तुम्हारे पास रहूँगा बहुत ही अच्छी इंफोमेशन दूंगी इस वीडियो में इसलिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट्स में जै गुरुजी लिखना मत बूलना गुरुजी हमेशा कहते हैं कि एटिट्यूड, वहम, घमन, लोगों से बुरा विवार करना मन में बदले की भावना रखना इन पान चीजों से दूर रहा करो तो गुरुजी हमेशा आपके साथ रहेंगे गुरुजी हमें इन चीजों से दूर रहने को कहते हैं हमें कभी भी किसी को भी attitude नहीं दिखाना चाहिए, ये गलत बात है हमें वहमों से भी धूर रहना चाहिए, किसी भी वहम में नहीं पढ़ना चाहिए हमें पंडितों के चक्रों में भी नहीं पढ़ना चाहिए, ऐसा गुरुजी ही कहते थे ये बात गुरुजी के वचनों में भी है कि हमें पंडितों के चक्रों में नहीं पढ़ना चाहिए अगर कोई आधे ग्यान वाला पंडित मिल गया तो क्या गुरुजी जब हुमन फॉर्म में थे तब वो कहते थे कि अपनी खुशाली के लिए कभी भी वर्ट स्टोंस नहीं पहनने चाहिए अगर कोई पत्थर उल्टा असर कर रहा हो तो इसमें हमारा ही नुकसान है राशी, कुंडली और जोच्छी गुरुजी इन में से किसी भी चीज में नहीं मानते थे वो हमेशा कहते हैं कि वहमों से दूर ही रहना अच्छा है कभी भी हमें शो ओफ नहीं करना चाहिए किसी भी चीज पर घमन नहीं करना चाहिए कि मेरे पास तो इतना पैसा है कभी भी घमन मत करना जो लोग घमन करते हैं वो लोग गुरु जी को बिल्कुल पसंद नहीं है कभी भी लालच नहीं करनी चाहिए हमारे पास जितना है हमें उतने में ही खुश रहना चाहिए हमें लालच नहीं करनी चाहिए बलकि हमें गुरु जी का शुक्राना करना चाहिए कि उन्होंने हमें इतना कुछ दिया हमेशा पॉजिटिव रहा करो नेगेटिव थेंकिंग अपने माइंड में मत लाया करो कभी भी गरीबों के साथ या फिर जो जरूरत मन्द लोग होते हैं उनके साथ बुरा विवार मत करा करो कभी भी गरीबों के साथ बुरा विहेव मत किया करो सिर्फ गरीब ही नहीं हमें किसी के साथ भी बुरा विहेव नहीं करना चाहिए क्यूंकि गुरु जी हमें देख रहे हैं और हमारे बुरे कर्मों की सजा गुरुजी हमें अपने तरीके से दे ही देंगे इसलिए हमें हमेशा अपने करम अच्छे रखने चाहिए हमें कभी भी अपने मन में बदले की भावना नहीं लानी चाहिए बदले की भावना सबसे गंदी होती है कोई अगर आपके साथ बुरा करता है तो आप उससे बदला मत लेना अपने मन में बदले की भावना नहीं आने देना कोई अगर आपके साथ बुरा करता है तो आपको बदला नहीं लेना है आपको अपने करम अच्छे रखने है जिसने आपके साथ बुरा किया, गुरू जी उसको खुद देख लेंगे इसलिए आप बस अपने करम अच्छे रखो हमेशा इन पांच चीजों से दूर रहना एटिट्यूड, वहम, घमन, बदले की भावना और दूसरों से बुरा विवार करना अगर आपको गुरू जी से रिलेटेट कोई कोशन पूछना हो तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं मैं इसका अंसर जरूर दूँगी जै गुरू जी, शुक्राना गुरू जी